नमस्कार, Rashtra Ki Baat के साथ मैं हूं मानक गुप्ता। नई कांग्रेस वर्किंग कमेटी ने अब आने वाले पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव के लिए लगता है कमर कस ली है। पहले कांग्रेस की नई वर्किंग कमेटी बनी, अब बाकी की टीम बनाने की प्रक्रिया भी कांग्रेस पार्टी ने शुरू कर दी है। hyderabad में सीडब्ल्यूसी की दो दिन की अहम बैठक शुरू हो गई है और माना जा रहा है कि पांच राज्यों में जो विधानसभा चुनाव होने वाले हैं, इस सीडब्ल्यूसी की मीटिंग में उन पांच राज्यों के चुनाव की रणनीति को अंतिम रूप दिया जा सकता है। यह पहली बार है कि सीडब्ल्यूसी की मीटिंग दिल्ली से निकलकर कहीं और हो रही है, दक्षिण भारत में हो रही है, Telangana के hyderabad में हो रही है। इसके भी अपने मायने हैं, आगे आपको समझाएंगे आखिर दक्षिण भारत में ही सीडब्ल्यूसी की मीटिंग कांग्रेस पार्टी क्यों कर रही है और पांच राज्यों के लिए विधानसभा चुनाव के लिए जो रणनीति कांग्रेस पार्टी अब बना रही है उसमें क्या अकेले लड़ने की कोशिश है या फिर इंडिया गठबंधन को साथ लेकर चलने की जो पहल सारे विपक्षी दलों ने की है, क्या वो इन पांच राज्यों में भी दिखाई देगी। लेकिन कांग्रेस ने साफ कर दिया है, अब देश में कोई भी चुनाव जनता के मुद्दों से अलग नहीं होगा। सबसे पहले आपको बता देते हैं जरा, ये जो सीडब्ल्यूसी की मीटिंग हो रही है इसमें खबर क्या है। खबर यही है, दो दिन की मीटिंग सीडब्ल्यूसी की शुरू हो गई है, दो दिन चलेगी, पांच राज्यों के चुनाव पर चर्चा होगी और सीडब्ल्यूसी के चौरासी सदस्य इस बैठक में शामिल हो रहे हैं और साथ ही साथ कांग्रेस के जो स्टेट गवर्नमेंट्स हैं, कांग्रेस शासित राज्य हैं, वहां के मुख्यमंत्री भी इस बैठक में हिस्सा लेने के लिए पहुंच चुके हैं। अब इस बैठक में जिन पांच राज्यों की चर्चा हो रही है जहां पर Assembly election होने वाले हैं, वो कौन-कौन से पांच राज्य हैं, जल्दी से जरा वो भी देख लीजिए। Madhya Pradesh है, 230 विधानसभा सीटों की चर्चा होगी, लेकिन याद रखिए 2024 के लिए 29 लोकसभा सीटें यहां दांव पर है, तो रणनीति बनेगी तो दोनों चुनाव की बनेगी। फिर Chhattisgarh है जहां 90 विधानसभा सीटें हैं और 11 लोकसभा की सीटें हैं, बहुत अहम Chhattisgarh भी दोनों पार्टियों के लिए, बीजेपी और कांग्रेस के लिए। फिर Rajasthan जहां 200 असेंबली सीट्स हैं और 25 लोकसभा सीट्स हैं, यहां भी बीजेपी कांग्रेस आमने सामने है। फिर Telangana जहां पर 119 असेंबली सीट्स का मुकाबला होगा, पर लोकसभा की 17 सीटें भी यहां दांव पर हैं, जहां बीआरएस एक अहम प्लेयर है। और फिर Mizoram जहां 40 विधानसभा सीटें हैं और लोकसभा की एक सीट है। इन पांच राज्यों के लिए सीडब्ल्यूसी में अपनी रणनीति को अंतिम रूप कांग्रेस पार्टी देने की कोशिश कर रही है। ये तस्वीरें भी देखते रहिए। सीडब्ल्यूसी में हिस्सा लेने के लिए sonia gandhi, मल्लिकार्जुन खड़गे और सारे बड़े नेता पहुंचे हुए हैं। चुनाव कब कब हैं ये देखिए, नवंबर में है एमपी, Chhattisgarh और Mizoram, फिर दिसंबर में Rajasthan और Telangana. हो सकता है कि ये चुनाव चुनाव आयोग एक साथ भी करवा दे, अब ये इसका इंतजार करना पड़ेगा।
अब फिलहाल इन पांच स्टेट्स में किसकी सरकार है आपको जरा याद दिला देते हैं, क्योंकि जो सत्ता में बैठे हैं उनके लिए अलग चीजें दांव पर हैं और जो विपक्ष में है उनके लिए अलग चीजें दांव पर हैं। Madhya Pradesh में बीजेपी की सरकार है, शिवराज सिंह अपनी कुर्सी बचाने के लिए जीतोड़ मेहनत कर रहे हैं। Chhattisgarh में भूपेश बघेल को अपना किला बचाना है, तरह तरह के सर्वेज भी आ रहे हैं, वो अपनी अलग कहानी कह रहे हैं। फिर Rajasthan में अशोक गहलोत अपनी सरकार बचाने के लिए मैदान में उतरे हुए हैं। तो दो राज्यों में कांग्रेस को सरकार बचानी है, एक में बीजेपी को बचानी है, Telangana में बीआरएस को अपनी सरकार बचानी है। पहले टीआरएस था, बीआरएस हो गया, पूरे देश में अपने पैर फैलाना चाहता है बीआरएस। और फिर Mizoram में मिजो नेशनल फ्रंट की सरकार है और इस बार उनकी भी अग्नि परीक्षा होनी है। अब आपको बताता हूं ये जो मीटिंग है ये दक्षिण भारत में कांग्रेस पार्टी ने क्यों की है सीडब्ल्यूसी की। दरअसल दक्षिण भारत पर खास जोर है इस बार कांग्रेस पार्टी का। एक सौ उनतीस लोकसभा सीटें दक्षिण भारत के चार पांच राज्यों से आती हैं। कांग्रेस की ये जो साउथ में कांग्रेस की एक सौ अट्ठाईस, माफ करिए थोड़ा सा ये आंकड़े में कुछ गड़बड़ है, इसे भी ठीक करता हूं। कर्नाटक से बीजेपी को अकेले अट्ठाईस में से पच्चीस सीटें मिली हुई हैं और कुल एक सौ उनतीस लोकसभा सीटें, जैसे मैंने पहले बताया, तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक, आंध्र और Telangana से हैं। इनमें से ज्यादातर सीटों पर इंडिया गठबंधन का हिस्सा है, का, का फिलहाल कब्जा है ज्यादातर सीटों पर। बीजेपी फिलहाल सिर्फ कर्नाटक में है, बाकी राज्यों में उसकी बहुत बड़ी प्रेजेंस नहीं है दक्षिण भारत में। अब जब से rahul gandhi ने भारत जोड़ो यात्रा की है उसके बाद से कांग्रेस को उम्मीद है कि दक्षिण भारत का अपना किला बचाएंगे और साथ ही बीजेपी को यहां एंट्री नहीं देंगे, क्योंकि बीजेपी ने बहुत कोशिश की है दक्षिण भारत में अपने पैर पसारने की। तो कांग्रेस पार्टी वो किला बचाना चाहती है ताकि बीजेपी को उत्तर के राज्यों में अगर नुकसान होता है उसकी भरपाई वो दक्षिण से करने की कोशिश करे भी तो ना कर पाए। आज की सीडब्ल्यूसी की बैठक के बारे में पवन खेड़ा ने क्या बताया, सुनिए।
भारत जोड़ो यात्रा ने राजनीति का की दिशा बदल दी। देश में अब राजनीति वापस वैसी नहीं हो सकती जैसे कि अब तक हो रही थी। मुद्दों पर आना पड़ेगा। आप नरेंद्र मोदी हो, आप अमित शाह हो, आप कोई हो, आपको मुद्दों पर आना पड़ेगा। जो पाठ्यक्रम होता है, अब वो पाठ्यक्रम जनता तय करेगी। यह भारत जोड़ो यात्रा ने सुनिश्चित कर दिया। पाठ्यक्रम अब नागपुर से नहीं बन सकता।
ओके, तो जो पहले मैं आंकड़ा आपको बता रहा था, जैसे एक सौ उनतीस लोकसभा सीटें दक्षिण के राज्यों में हैं, तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक, आंध्र और Telangana. इनमें रीजनल प्लेयर्स हैं, स्थानीय पार्टियां हैं, वो बड़ी पार्टियां हैं। कांग्रेस को अट्ठाईस सीट हैं दक्षिण भारत के राज्यों में और बीजेपी के पास हैं उनतीस सीटें, और इन उनतीस में से पच्चीस सीटें बीजेपी के पास कर्नाटक से आती हैं। वही कर्नाटक जहां के हाल के विधानसभा चुनाव में बीजेपी को हार का सामना करना पड़ा था और कांग्रेस को लगता है कि वही प्रदर्शन वो लोकसभा चुनाव में भी दोहरा पाएगी। Rashtra Ki Baat में आज का सवाल जो हम पूछ रहे हैं, और पहला सवाल आज यही है, क्या कांग्रेस के मंथन से निकलेगा पांच राज्यों में जीत का मंत्र, जहां Assembly election होने वाले हैं, उनका जिक्र हो रहा है। और दूसरा, क्योंकि ये मीटिंग दक्षिण भारत में हो रही है, क्या दक्षिण भारत से निकलेगा दिल्ली का रास्ता?